हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करेंगे यूएई प्रो लीग के मैच के बारे में और ये मैच खेला जाएगा अल ऐन अरब और अल वासल के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन बनाना है। ये सभी जानकारी आपको इसी वीडियो में कंप्लीट दी जाएंगी, बस आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए अब हम इन दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नज़र डालते हैं। तो गाइज अल ऐन पॉइंट टेबल में फिलहाल के टाइम पर सेवन्थ पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें अल वासल फिलहाल के टाइम पर फोर्थ पोजीशन पर है। तो गाइज इन दोनों टीमों की जो पोजीशन है उसमें भी हल्का सा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो गाइज अब बात आती है कि इन दोनों टीम में से हम किस टीम को एक फेवरेट टीम मान चले, मतलब एक स्ट्रॉन्ग टीम मान चले। तो गाइज मैं फिलहाल के लिए अल ऐन को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि ये मैच इस टीम के होम ग्राउंड में और ये टीम जब भी अपने होम ग्राउंड में अल वासल के सामने मैच खेलती है अधिकतर मैचेस या तो विन करती है या ड्रॉ खेलती है, लेकिन मैच को जल्दी से लॉस नहीं करती। तो इसीलिए मैं अल ऐन को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन हम बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो किस तरह का परफॉर्मेंस इन दोनों टीम की ओर से देखने को मिलता है और यहाँ से भी क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली हमारी समोली टीम क्रिएट करने के लिए ड्रीम इलेवन पर। तो नजर डालते हैं इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर। तो गाइज इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच खेले गए हैं, जिनमें से अल ऐन ने इस टीम के सामने दो मैच विन करे हैं और दो मैच ड्रॉ खेले हैं, सिर्फ एक मैच लॉस किया है। अटैक से 2.3 गोल पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस से 1.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब जब भी दोनों टीम आपस में खेलती है अधिकतर मैचेस अल ऐन विन कर लेती है या ड्रॉ खेलती है, लेकिन लॉस नहीं करती। और अटैक भी काफ़ी शानदार है, लेकिन डिफेंस से कहने के गोल कंसीड कर देती है, मतलब एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलता है इन दोनों टीम की ओर से। अब हम बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीम के बीच में खेला गया उस मैच को अल ऐन इसी टीम के सामने अपने होम ग्राउंड में थ्री टू से मैच को विन कर गई, तीन गोल स्कोर किए, लेकिन डिफेंस से दो गोल कंसीड किए और वो काफ़ी मैच हाई स्कोरिंग गया। और उससे फिर मुकाबला अल वासल ने इस टीम के सामने उस मैच को विन कर लिया। अल वासल ने दो गोल जरूर किए लेकिन एक गोल डिफेंस से कंसीड किया और उससे फिर मुकाबला फिर अल ऐन ने इस टीम के सामने फोर थ्री से मैच को विन किया और वो भी काफ़ी हाई स्कोरिंग गया। और एक मैच इन दोनों टीम के बीच में अटैकिंग ड्रॉ गया और एक मैच इन दोनों टीमों के बीच में और खेला गया, उस मैच को टू जीरो से अल ऐन वन साइडेड विन कर गई और एक मैच अटैकिंग फिर से ड्रॉ गया। तो देखा जाए तो अधिकतर मैचेस अल ऐन या तो इस टीम के सामने विन कर लेते हैं या ड्रॉ खेलते, लेकिन मैच को लॉस नहीं करती और एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलता है। तो आज भी आप इस तरह से उम्मीद जता सकते हो। तो फाइनल गाइज अब बात आती है अब इन दोनों टीम का जो करंट फॉर्म है हम एक बार उस पर भी नजर डालते हैं, क्योंकि हेड टू हेड मैचेस में तो हमने इन दोनों टीमों का परफॉर्मेंस देखा है, लेकिन करंटली अल ऐन ने जो मैचेस खेले हैं छः खेले हैं, जिनमें से दो मैच इस टीम ने विन करे हैं, चार मैच ड्रॉ खेले हैं, अभी तक एक भी मैच लॉस नहीं किया। अटैक से वन पॉइंट एट और डिफेंस से वन गोल पर मैच और कंसीड, मतलब या तो मैच की टीम विन करती है या ड्रॉ खेलती है, लेकिन मैच को जल्दी से लॉस नहीं करती। और अटैक भी काफ़ी शानदार है, लेकिन डिफेंस कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देता है। अब हम बात करें जो पिछला मैच अल ऐन बानियास के सामने टू टू से मैच को ड्रॉ खेल गई, दो गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस से दो ही गोल कंसीड किए। और उससे मुकाबला भी ये टीम अटैकिंग ड्रॉ खेली, एक गोल स्कोर किया लेकिन डिफेंस से वहाँ पर भी एक गोल कंसीड किया। और एक मैच इस टीम ने डिफेंसिव ड्रॉ खेला, ना ही गोल स्कोर किया ना ही गोल कंसीड किया। और एक मैच ये टीम फोर जीरो से विन की, लेकिन वो मैच काफ़ी इजी था इस टीम के लिए विन करना क्योंकि वो काफ़ी हल्की टीम थी। फिर शारजा के सामने टीम अटैकिंग ड्रॉ खेली और एक मैच खोर फक्कान के सामने टू वन से विन की। तो परफॉर्मेंस अगर रिसेंटली अल एन का देखा जाए तो अटैक भी काफ़ी मजबूत है और डिफेंस भी जल्दी से गोल कंसीड नहीं करता, कभी कभी गोल कंसीड कर देता है। अब हम बात करते हैं अल वासल का जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल टाइम जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नज़र डालते हैं। तो गाइज अल वासल करंटली छः मैच खेली है, तीन मैच इस टीम ने विन करें, तीन मैच लॉस किए हैं। अटैक से 1.5, डिफेंस से 1.7, मतलब इस टीम की जो परफॉर्मेंस फिलहाल टाइम पर वो 50-50 देखने को मिलता है, अटैक से लेकर डिफेंस तक और मैच को विन करने से लेकर मैच को लॉस करने तक। अब हम बात करें जो पिछला मैच अल वासल अल अहली के सामने टू वन से मैच को विन कर गई, मतलब लॉस कर गई, लेकिन लॉस तो किया लेकिन एक गोल स्कोर वहां पर भी किया। और एक मैच इस टीम ने मशाफी के सामने थ्री जीरो से विन किया है और एक मैच खोर फक्कान के सामने टू फोर जीरो से लॉस किया है। और उससे मुकाबले ये टीम थ्री वन से विन की है, उससे पहले मुकाबला टू वन से विन किया, एक मैच टू जीरो से लॉस किया। तो करंट फॉर्म अगर इस टीम का देखा जाए तो फिलहाल के टाइम पर अटैक काफ़ी मजबूत है लेकिन डिफेंस कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में गोल कंसीड कर देता है और तभी ये मैच को लॉस कर जाती है। तो फाइनल गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए। तो गाइज सबसे पहले हमने इन दोनों टीम की पॉइंट टेबल पर नजर डाली, फिर हमने इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नजर डाली, फिर हमने इन दोनों टीम के करंट फॉर्म पर भी नजर डाली। अगर हम इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर कर ले कि कौन सी टीम का बेहतर परफॉर्मेंस रहा इन तीनों फॉर्मेट में, तो गाइज पॉइंट टेबल का अकॉर्डिंग तो अल एन की पोजीशन थोड़ी सी डाउन है और वासल की जो पोजीशन है वो थोड़ी सी बेहतर है, लेकिन ओवरऑल बराबर की है। हेड टू हेड में देखा जाए तो अल एन इस टीम के सामने या तो मैच को विन करती है या ड्रॉ खेलती, लेकिन मैच को लॉस नहीं करती। और करंट फॉर्म के अकॉर्डिंग देखा जाए तो अल एन का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी मजबूत है, या तो मैच को विन कर लेती है या ड्रॉ खेलती, लेकिन मैच को लॉस नहीं करती। अटैक भी शानदार है और डिफेंस भी शानदार है। तो तीनों फॉर्मेट में आपको अल एन ही एक फेवरेट टीम देखने को मिलेगी, मतलब एक स्ट्रॉन्ग टीम देखने को मिलेगी। तो इसीलिए मैं अल एन को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। तो फाइनल गाइज अब बात आती है अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब इस मैच में कितने गोल होने चाहिए और इस मैच को कौन सी टीम विन करनी चाहिए। तो गाइज मुझे लगता है कि कम से कम आज के मैच में अल एन की तरफ से तीन गोल तो आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जब भी दोनों टीम आपस में खेलती है एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलता है और अल एन का करंट फॉर्म काफ़ी मजबूत है और अल वासल का डिफेंस थोड़ा सा डाउन है। तो मुझे लगता है कि अल एन की तरफ से तीन गोल आएंगे और कहीं ना कहीं आपको अल वासल की तरफ से भी एक गोल करता नजर आएगा। तो इसीलिए मैं इस मैच का उम्मीद जता के चला हूँ कि ये मैच थ्री वन वन जाएगा और थ्री वन का प्रेडिक्शन के अनुसार ही हम अपनी ड्रीम इलेवन टीम क्रिएट करेंगे ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले हम बात करेंगे इन दोनों टीम के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए, क्योंकि अभी तक हमने इस वीडियो में बात की है इस मैच को कौन सी टीम विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी। लेकिन आज के मैच में जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो कौन कौन से हैं उनके बारे में हम आपको वीडियो में डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन देंगे, वैसे आप वीडियो को ध्यान से देखना। और हाँ दोस्त, अगर आप चैनल पर नए हो ना तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसी तरह की फुटबॉल इन्फॉर्मेशन आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिलती रहेंगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें। तो चलिए बात करते हैं सीधे मुद्दे के प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो हम नजर डालते हैं सबसे पहले अल एन के प्लेयर्स पर।
फिर हम नजर डालते हैं अल वासल के जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितने गोल और कितने असिस्ट किए हैं, तो नजर डालते हैं अल एन के प्लेयर्स पर। तो गाइस अल एन की तरफ से फिलहाल के टाइम पर जो हाईएस्ट गोल टेकर लाबा कोडजो, जिसने इस टीम के लिए 11 गोल स्कोर किए, एक गोल पेनल्टी टीम किया और प्रीवियस मैच में हमने इसको हम टीम में रखा था और इसने गोल भी स्कोर किया था वन साइडेड, इसकी वजह से हम विन भी किए थे। तो आज भी लेकर चलना है, दूसरी टीम कमजोर है, गोल आ सकते हैं, तो इनको लेकर चलना ही चलना है। ओके, सुफियान रहीमी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है और इनको भी लेकर चलना, असिस्ट पोटेंशियल हाई है और पोटेंशियल गोल की भी ज़्यादा है, तो इसलिए इनको भी लेकर चलना है। एड्री एक, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है और आज इनको भी ड्रॉप नहीं करना, प्रीवियस मैच में भी गोल किया था और उम्मीद यही है कि आज ये आज के मैच में भी गोल करेगा। तो ये तीन प्लेयर्स आपकी टीम में होने ही चाहें, चाहे कंडीशन कोई भी हो। फिर आपके सामने कनेडो है, आप इन्हें भी लेना, डिफेंडर आपको देखने मिलेगा और डानिलो भी डिफेंडर देखने मिलेगा, इन दो प्लेयर्स को भी लेकर चलना। बाकी इन दो प्लेयर्स को लाइनअप आने के बाद पोजीशन को देखते हुए हम टीम में ट्राई करेंगे, लेकिन जो राइट वाले प्लेयर्स हैं उनको तो आप लेकर चलना ही चलना। अब बात अब बात आती है इस टीम तरह से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, तो नजर डालते हैं हम असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में देखा जाए सुफियान रहीमी है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर, जैसे मैंने बोला कि गोल और असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट है, वाइस कैप्टन और कैप्टन बना सकते हो। एंड्री एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप इन्हें भी लेकर चलना। लाभो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। ये तीन प्लेयर्स आपको गोल में भी और असिस्ट में भी कंट्रीब्यूट करते नजर आएंगे, तो लेकर चलना ही चलना है। बाकी जितने भी प्लेयर्स हैं उन सभी का आपके सामने रिकॉर्ड है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर से वही प्लेयर्स आपको देखने को मिलेंगे और इन प्लेयर को लेकर चलना। अब बात आती है जो सेकंड टीम है अल वासल, उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किया, तो नजर डालते हैं अल वासल के प्लेयर्स पर भी। और दोस्त चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो गाइस अल वासल की तरफ से फिलहाल के टाइम पर top highest goal taker Fabio de Lima, ये इस टीम तरफ से पेनल्टी टेकर भी है plus top highest goal taker है, तो इसको भी नहीं छोड़ना, याद करके रख रखना ही रखना। गिलबर्टो जो कि इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनको भी लेकर चलना है। फिर यहाँ से गैब्रियल जिन्हो है, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, लेकिन इसकी पोजीशन को देखते हुए लाइनअप आने के बाद मैं आपको टेलीग्राम चैनल बता दूंगा कि लेना कि नहीं लेना। बाकी जो ऑप्शंस हैं उनका आपके सामने रिकॉर्ड है, आप इनको भी इनका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। लेकिन जो राइट वाले प्लेयर्स हैं इनको तो आप लेकर चलना ही चलना। अब बात आती है इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, तो हम नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट मामले में अगर देखा जाए तो फैबियो डिलीमा तीन असिस्ट, अलीशेल है तीन असिस्ट, थॉमस दो असिस्ट, बाकी का रिकॉर्ड सामने है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। वही प्लेयर्स आपको बार बार देखने मिलेंगे और इन्हीं प्लेयर्स को अपनी टीम में लेकर चल देना। ओके, तो अब बात आती है इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन मैंने रखा है थ्री वन, और थ्री वन का प्रेडिक्शन के अनुसार क्या रहनी चाहिए इस मैच जो हमारी शमोली टीम है ड्रीम इलेवन पर। तो सीधे नजर डालते हैं इस मैच की ड्रीम इलेवन की टीम पर और इस वीडियो का सेकंड बेस्ट पार्ट पर, जहां पर हम हर एक प्लेयर्स के बारे में आपको डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन देंगे कि किन प्लेयर को लेकर चलना, किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना। तो चलिए नजर डालते हैं टीम पर। दोस्त नए हो तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। ओके, तो अब यहाँ से शुरू होता है इस वीडियो का सेकंड बेस्ट पार्ट। सबसे पहले बात करें गोल कीपिंग सेक्शन से, उससे पहले मैं आपके लिए बता दूं इस मैच में एक स्ट्रॉन्ग टीम है अल एन, तो इस टीम की तरफ से हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करके चलेंगे और अल वासल की तरफ से मिनिमम प्लेयर पिक कर चलेंगे। कुल मिलाकर हमें सात और चार का कॉम्बिनेशन ट्राई करना है और ग्यारह प्लेयर्स को हम टीम में जगह देनी है। अब उनमें से कौन कौन से हमारी टीम में प्लेयर्स रहेंगे वो हम सारे की सारी जानकारी वीडियो में कंप्लीट देंगे। गोलकीपर का अगर बात की जाए ना तो मुझे लगता है कि अल वासल का जो गोलकीपर है ना आज के मैच में टेस्ट हो सकता है, क्योंकि अल एन का तो अटैक भी अच्छा है और डिफेंस भी मजबूत है, तो चॉइस हमारी पहली जानी चाहिए अब्दुल्ला के साथ, तो इसलिए अब्दुल्ला हमारी टीम में रहेगा। अब हम बात करें डिफेंडर सेक्शन से, तो मैं अपनी चॉइस रखता हूँ जोर गैंस, जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, असिस्ट पोटेंशियल है और इसने दो असिस्ट फिलहाल के टाइम पर निकाले भी हैं, तो आप इन्हें लेकर चलना। ओके, फिर नेक्स्ट ऑप्शन आता है ओटोनी, जो कि ये भी अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क कर लेता है, तो मेरे हिसाब से ये भी आपकी टीम में होने चाहिए। बाकी जो दो और प्लेयर्स हैं जिनका सिलेक्शन हाई है, इनको लाइनअप आने के बाद प्लेयर की पोजीशन को देखते हुए ट्राई कर सकते हैं, अभी के लिए ड्रॉप कीजिए। ओके, फिर यहाँ से सोफियान है जिसने असिस्ट किया है, आप पिक कर सकते हो। हेडर में जुमा अच्छा खासा प्लेयर है, यासिर अली ये भी अच्छा प्लेयर, लेकिन चांसेस बहुत कम है कि ये खेले ना खेले। बाकी यहाँ से रिकार्डो परेरा है, मुझे काफ़ी पसंद है और ये interception, tackle, passes, assist chances बनाए रखता है, तो आप इन्हें ले सकते हो। शाले है, बाकी जो ऑप्शन बचते हैं नीचे उनमें से मैं किसी को भी सजेस्ट नहीं करूंगा। मुझे लगता है कि परेरा खेलेगा तो इसलिए मैं परेरा के साथ जाऊंगा। अब हम बात करें मिडफील्ड सेक्शन से, एंड्री यार मोलेंको एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है भैया, छोड़ बिल्कुल मत देना, कैप्टन वाइस कैप्टन आराम से बना सकते हो और ये आपकी चॉइस होनी चाहिए। कनेडो अच्छी खासी प्लेयर है और इन्हें भी आप अपनी टीम में लेकर चलना। फिर यहाँ से बरमान, शालेह, इब्राहिम, इन दोनों में से मैं किसी, इन तीनों में से अगर एक को सजेस्ट करूँगा ना वो शाले रहेगा, बाकी दोनों दोनों का सिलेक्शन चाहे कितना भी हो लेकिन अच्छा खासा प्लेयर अभी के लिए नहीं है। लाइनअप में अगर कुछ चेंजेस होगा तो उसका अकॉर्डिंग देखा जाएगा। मुबारक है, बाकी मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा, डिफेंसिव पॉइंट देगा, गोल असिस्ट का चांसेस लेस है। यूनुस यादिर नादिर है, ये भी अच्छा प्लेयर है, पॉइंट दे जाता है डिफेंसिव, लेकिन उससे बेहतर प्लेयर्स आपको संतोष देखने मिलेगा जो कि हम पिक करके जरूर चलेंगे अभी के लिए। और यहाँ पर जो ऑप्शंस है पलासियस, ये भी बहुत अच्छा प्लेयर है लेकिन इसका चांसेस थोड़ा सा कम लगते हैं। लेकिन गैब्रियल जिन्हो जिसने गोल असिस्ट कंट्रीब्यूट किया, आप इन्हें लेकर चलना, मैं अभी के लिए लेके गया हूँ। बाकी जो ऑप्शन है इनमें से मैं किसी को ट्राई नहीं करा हूँ। अब हम बात करें सेंटर फॉरवर्ड, जो कि यहाँ पर आपको ऑप्शन बहुत ज़्यादा मिलेंगे। मेरी पहली चॉइस रहेगी एफ डी लीमा, जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। फिर यहाँ से लाबा, ये तीन प्लेयर्स मेरी टॉप क्लास पिक हैं इस टीम के, मतलब यहाँ से ये टॉप क्लास है, दोनों तीनों प्लेयर्स अपनी टीम की तरफ से टॉप हाईएस्ट गोल टेकर हैं, तो इनमें तो कोई सेक्रीफाइस हम नहीं करेंगे। अब काबा के लिए हमारे पास प्लेयर्स ऑलरेडी ज़्यादा पिक कर लिए हमने अल एन के, तो इसलिए हम एक प्लेयर्स को ड्रॉप करेंगे। आई थिंक अल एन की तरफ से जो हम पिक करेंगे अभी के लिए संतोष को ड्रॉप करते हैं। ओके, और हम यहाँ से अभी के लिए वाशल की तरफ से शालेह को पिक करते हैं और हम यहाँ से काबा को लेते हैं। अब यहाँ पर जो ऑप्शन बचते हैं इनमें से मैं अभी के लिए किसी को ट्राई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये दोनों प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन लाइनअप आने के बाद देखा जाएगा किस पोजीशन पर खेला जाएगा। कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की बात की जाए तो देखो ऑप्शन दो चॉइस हैं आपके पास। यार मोलेंको अच्छा खासा प्लेयर है, लाबा टॉप क्लास प्लेयर है, सुफियान रहीम टॉप क्लास प्लेयर है, F D Lima top class player है। ये चार प्लेयर्स ऐसे हैं जिनमें आप कैप्टन वाइस कैप्टन रोटेट कर सकते हो grand league plus small league में। अभी के लिए मेरे टीम का कैप्टन तो यहाँ से लाबा रहेगा, वाइस कैप्टन यार मोलेंको रहेगा, तो ये टीम का प्रीव्यू रहेगा। लेकिन याद रहे ये वीडियो का आधार पर टीम है, फाइनल टीम बिल्कुल नहीं, क्योंकि फाइनल टीम लाइनअप आने के बाद पोजीशन को देखते हुए कि कौन सा प्लेयर किस पोजीशन पर खेलेगा उसका आधार पर आपको फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दी जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो का टॉप के कमेंट में है और इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। ऑप्शंस हैं, देखो सुफियान रहीमी गोल और असिस्ट में कंट्रीब्यूट किया है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन इन्हें भी बना सकते हो। F D Lima top class player है प्लस पेनल्टी टेकर भी है, तो इनको बना सकते हो। ये आपको पास एक्स्ट्रा चॉइसेस हैं, लेकिन जो बेस्ट चॉइस है अभी के लिए आई थिंक ये दोनों बेस्ट हैं, तो इनको मैं अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन दे के चला हूँ। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपकी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई दोस्त एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इतने के लिए टेक केयर एंड बाय दोस्त।